सुना Himadri speciality chemical limited आज देखिए एक अच्छी खासी तेजी के बाद एक गिरावट देखने को मिली। अब इस गिरावट के पीछे दो रीजंस हैं, दो बिग रीजंस हैं जो कि यहाँ पर हमने यहाँ पर देखेंगे। लेकिन यहाँ पर क्लोजिंग प्राइस थोड़ा सा डिफरेंट है, 267.75 पर क्लोजिंग हुई है, ना कि 262। थोड़ा सा प्राइसिंग प्रॉब्लम है गूगल पर। तो अभी हम समझेंगे वो दो प्रॉब्लम क्या है और खरीदारी कहाँ पर करना चाहिए। तो आज जो आपको ये बिग कैंडल दिख रही है, बिग रेड कैंडल दिख रही है, 10% लोअर सर्किट लग गया था आज मार्केट के अंदर। इससे आप समझ जाइए 10% लोअर सर्किट, इससे आपको समझ में आ गया होगा सर्किट लिमिट छोटी कर दी गई है। जी हाँ, 20% की सर्किट लिमिट थी, उसको हटाकर 10% कर दी गई है। यहाँ पर जब भी ये होता है, जब भी ये होता है, आपकी सर्किट लिमिट कम होती है तो फिर स्टॉक के अंदर ज़्यादातर गिरावट आती ही आती है। वही यहाँ पर कहीं ना कहीं होता हुआ देखा। तो ये पहला reason है। दूसरा reason वही ओवरबाउट वाला, जो कि आरएसआई आपका काफ़ी हाईली ओवरबाउट था और अब थोड़ा सा ठंडा पड़ता हुआ, इवन काफ़ी ज़्यादा ठंडा पड़ता हुआ दिखा है, जो कि मैंने आपसे कहा था कि एक छोटी सी गिरावट चाहिए, उतने में ही ये काफ़ी हल्का हो जाएगा, तो वो यहाँ पर होता दिखा है। लेकिन पहला जो reason है ना, ये सर्किट लिमिट वाला, वो थोड़ा सा कंफ्यूज कर दिया है। स्टॉक के अंदर लगातार तेजी थी, आज भी नहीं लग रहा था कि ये कोई गिरावट आएगी, 300 के आसपास पहुंचेगा, लेकिन वो पहले reason है ना, वो दूसरे reason को थोड़ा सा कंफ्यूज कर दिया। अब वो आरएसआई की वजह से नीचे आया है या फिर ये सर्किट लिमिट की वजह से, क्योंकि सर्किट लिमिट जब भी चेंज होती है 99% स्टॉक जो है ना, अगर उनकी सर्किट लिमिट कम करते हैं तो वो स्टॉक गिरता है। तो ये सर्किट लिमिट का चेंज है। इससे क्या होता है, इन्वेस्टर सॉरी ट्रेडर जो होते हैं वो थोड़ा सा थोड़ा सा पीछे हटते हैं। कभी कभार ये देखा गया 10% की सर्किट लिमिट में 10% में आप अप एंड डाउन नहीं कर सकते। तो आप ये समझिए कि HSCL एक हाई बीटा स्टॉक है और ये 11, 12, 13% चल जाता था और उसके बाद हल्का फुल्का होकर वो 9%, 10%, 10.5% के आसपास की तेजी दे ही जाता था। अब वो 10% अगर स्टॉक चला तो वो 10% सर्किट लग जाएगा और सर्किट लगता रहेगा तो स्टॉक के अंदर प्रॉब्लम आ जाती है। ज़्यादा सर्किट लगना स्टॉक के अंदर बिल्कुल हानिकारक है। नज़र में आ जाता है, आपका एएसएम लिस्ट में चला जाता है, एएसएम की स्टेजेस बढ़ती रहती हैं, तो वो स्टॉक के अंदर तेज गिरावट भी हो सकती है। तो इस बात का ध्यान रखें। और अभी HSCL में देखिए, जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि म्यूचुअल फंड की रिपोर्ट आनी है, देखिए क्वांट का तो आ गया जो इसके अंदर पहले से निवेशित था, अभी पूरा अपडेट नहीं हुआ, ये 10 सितंबर तक आपका अपडेट होगा। तो 10 सितंबर तक यहाँ पर देखते रहिए कि अगस्त का डेटा कैसा है, अगस्त में किसने खरीदारी करी है। क्वांट ने कोई चेंज नहीं किया है, जितने थे शेयर्स 20,85,000 शेयर्स थे पहले के, उतने ही अभी है। कोई नई खरीदारी फंड की तरफ से नहीं करी गई है, बस उनकी वैल्यू में चेंज हो गया क्योंकि सभी प्रॉफिट में जा रहे हैं, स्टॉक कहाँ से कहाँ पहुँच गए। तो ये भी यहाँ पर जो इनकी वैल्यू है वो भी यहाँ पर अच्छा खासा रिटर्न यहाँ पर फंड में डाल रही है। और आज मार्केट कैप में काफ़ी गिरावट आई क्योंकि स्टॉक में गिरावट आई और अच्छा ही हुआ कि नीचे गया तो ऊपर क्लोजिंग हुई है, 4.2% रिकवर होकर क्लोजिंग हुई है, ये अच्छी बात है। अदरवाइज सर्किट पर क्लोजिंग हो जाती तो फिर प्रॉब्लम हो जाती स्टॉक के अंदर। यहाँ पर पी रेशियो आपका 44.65 आ चुका है 48 से, 46 48 से ऑलमोस्ट। तो अभी यहाँ पर पी रेशियो ठंडा होता हुआ दिखा है क्योंकि स्टॉक में गिरावट आई है। स्टॉक में दो तरीके से पी रेशियो ठंडा होता है, या तो क्वार्टरली नंबर से ये अपने आप ही एक कूल ऑफ होना स्टार्ट करे, जो कि कैलकुलेटेड होकर होता है कि ईपीएस आपका इंक्रीज होता है, प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ेगी, ईपीएस इंक्रीज होगा तो वो पी रेशियो डाउन आता है, प्राइस टू अर्निंग डाउन आता है, तो वो यहाँ पर रहता है। या तो फिर स्टॉक के अंदर गिरावट, तो आज वही होता हुआ दिखा है। और यहाँ पर अभी भी आपका जो प्राइस टू बुक वैल्यू है वो अभी भी आप एसआरएफ की तरफ चल रहे हैं, इसको भूलेगा नहीं। 5.10 मल्टीपल पर वर्क कर रहा है इस वक्त HSCL। और देखें आज केमिकल सेक्टर में जो आपका कॉम्पिटिटर है, अगर आप देखें थोड़ा सा तो एसआरएफ लिमिटेड, आज इसके स्टॉक में गिरावट नहीं आई, लेकिन ये चला नहीं था, 38 का पी रेशियो पहुंच गया। आज HSCL का डाउन गया है, एसआरएफ का पी रेशियो बढ़ा है, तो ये थोड़ा सा अपोजिट हो गया है। लेकिन फिर भी मैं आपसे कहूँगा अगर आप HSCL को ट्रैक करते हैं ना, तो आप टाटा केमिकल्स को ट्रैक करना स्टार्ट कर दीजिए। पूरे सेक्टर के अंदर टाटा केमिकल लीडर है, लेकिन उसका पी रेशियो 12 पर है। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग वाली बात है। और उसका जो बुक वैल्यू है वो 800 के आसपास स्टॉक काम कर रहा है द एक हज़ार नब्बे रुपये पर। तो आप उसको ट्रैक करना स्टार्ट कर दीजिए। अगली रैली कहीं ना कहीं केमिकल सेक्टर में बड़ी तेजी जो है वो टाटा केमिकल में आ सकती है, तो पॉसिबिलिटी है, तो उसको थोड़ा सा रिसर्च पर रखिए अपने। और आज आपका जो आरएसआई है वो आज पहुंच चुका है 84.86 पर, आप थे 94 पर। वहां से आप देखिए 10% का करेक्शन हमें देखने को, सॉरी 10 पॉइंट का करेक्शन हमें देखने को मिला है। तो ये है, और यही मैं आपसे कह रहा था कि 10-15% की अगर गिरावट होगी ना, 10 से 15% की, ये आरएसआई कूल ऑफ हो जाएगा आपका। बिल्कुल आरएसआई जब आपका 80 के ऊपर चलना स्टार्ट होता है, 85 86, तो धीरे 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 कर कर इंक्रीज होता है आरएसआई। लेकिन जब वहां से एक छोटी सी गिरावट भी आ जाती है ना 3% की, तो इतना तेजी से डाउन होता है आरएसआई। ये है आरएसआई का। तो पहले चलता बहुत तेज है, 85 के ऊपर बहुत ही धीमे धीमे स्पीड से चलने लगता है, भले ही आपके अंदर सर्किट क्यों ना लगते रहे, स्लोली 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 इंक्रीज होगा। वही स्लोली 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 इंक्रीज यहाँ पर हो रहा था, लेकिन एक छोटी सी गिरावट आई, 4% में क्लोजिंग हुई है आपकी। आपका आरएसआई देखिए 10 पॉइंट डाउन हो गया। तो ये है अंतर, और यही थोड़ा सा चाहिए था स्टॉक के अंदर। अब सबसे पहले बेस की बात कर लें, उसके बाद हम देखते हैं कि बेस कहाँ पर है, आज के हिसाब से बेस कहाँ पर बना हुआ है। देखिए क्लोजिंग के हिसाब से ना आपका क्लोजिंग बेसिस है 20-25 मिनट एक स्टॉक ने यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट लेवल को होल्ड किया है, वो है दो सौ सिक्सटी सिक्स, टू हंड्रेड सिक्सटी सिक्स का लेवल इस स्टॉक ने होल्ड किया। क्यों किया है? क्योंकि आप यहाँ की कैंडल देखिए, ये यहाँ से लेकर यहाँ तक की कैंडल देखिए, यहाँ रेड वाले से स्टार्ट, ये 266 की लाइन है। 266 पर काफ़ी देर होल्ड किया है इस स्टॉक ने। एक अच्छी रैली आई, उसके बाद एक डिप आया, फिर यहाँ पर उस डिप ने संभाला, फिर थोड़ी सी रिकवरी, फिर इधर डिप आई 3-4। तो ये समझिए 5-5 मिनट की कैंडल ये कह रहे हैं कि दो सौ रुपये, है, इस वक्त बहुत ही अच्छा लग रहा है और स्टॉक ने संभालने की कोशिश करी है। पूरे दिन में यही लेवल है जो कि होल्ड किए थे, काफ़ी अच्छे से होल्ड किए थे। किया तो इधर भी था लेकिन डिप आ गई, लेकिन क्लोजिंग बेसिस पर बहुत इंपॉर्टेंट होता है। क्लोजिंग बेसिस पर लोग अगले दिन की स्ट्रेटजी भी बनाकर ले जाते हैं कभी कभार, तो ये थोड़ा सा देखना इंपॉर्टेंट है। कामयाब होंगे या नहीं होंगे वो एक अलग बात है, क्योंकि हमारा बाई का लेवल था आज के लिए दो सौ पचास रुपये। अब आज रिस्क क्वाइट रिस्की था ये दो सौ पचास रुपये, क्योंकि आपका लोअर सर्किट वहीं था, ये तो पता नहीं था कि सर्किल लिमिट चेंज हो गई है। दो सौ पचास पर आपका लोअर सर्किट था, तो खरीदारी करने के लिए आता कौन, तो खरीदारी की जगह दो सौ पचास पर ही थी। वहाँ से देखिए चला भी था, कुछ लोगों ने वहाँ पर बाई करी है और वहाँ से उन्हें रिवॉर्ड भी मिला है, लेकिन क्वाइट रिस्की था दो सौ पचास पर लेना, ये तो है। तो रिस्की काम मत करिए, सिंपल है। तो अभी इस स्टॉक के अंदर क्या देखें, देखिए मुझे लगता है कि अभी आरएसआई जो फिसला है ना, ये थोड़ा सा और फिसलेगा, पॉसिबल है। ऐसे में क्या करें, देखिए दो सौ पंद्रह पर बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल, दो सौ पंद्रह पर अगर ये स्टॉक आपको दो सौ चालीस, दो सौ तीस मिलता है तो फिर आपको यहाँ पर दो सौ पंद्रह पर नज़र रखनी है। दो सौ पंद्रह कहीं ना कहीं एक इंपॉर्टेंट लेवल है। यहाँ पर जब दो दिन की गिरावट आई थी तो दो सौ पंद्रह से ही वो रिकवरी आई थी, तो वो दो सौ पंद्रह काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल हो जाता है। दो सौ पंद्रह सेफ्टी पर्पज़ दो सौ दस रुपये का एक इंपॉर्टेंट लेवल आप मान के चलिए, दो सौ पंद्रह को नहीं, हमेशा ध्यान रखिए। ये थोड़ा सा मैं हमेशा डेढ़ दो रुपये लेकर चलता हूँ नीचे में डाउन, एक इंपॉर्टेंट लेवल है तो उसके डेढ़ दो रुपये मैं नीचे का ही एक स्टॉप लॉस फिट करता हूँ, सिंपल है। एक इंपॉर्टेंट लेवल को हिट कराया जाता है स्टॉप लॉस हिट करवाने के लिए, ये मैंने काफ़ी बार देखा है। लेकिन ये स्टॉक हाई बीटा है, इसके अंदर पचास पचास पैसे, दस दस पैसे, तीस तीस पैसे, नब्बे नब्बे पैसे पता ही नहीं चलता है। अचानक से कहो कि एक रुपये ऊपर two fifty five, two fifty six पर खड़ा हो, पता चला टू फिफ्टी सेवन हो गया, टू फिफ्टी एट हो गया, तो इतना हाई बीटा स्टॉक है, तो वो दो तीन रुपये पता नहीं चलता, इसलिए सेफ्टी पर्पज दो सौ दस का ही रखो, ज़्यादा बेहतर है। तो अगर ये दो सौ तीस के आसपास मिले और किसी को खरीदना है जो कि सोच रहे हैं कि मैं उच्चतम लेवल की खरीद लूँ, आपको नीचे मिले तो आप एक स्टॉप लॉस लेकर आप अपना जो है पोजीशन बना सकते हैं, ये क्लियर है। दो सौ चालीस तक आएगा तो आपका जो आर एस आई वो काफ़ी ज़्यादा कूल ऑफ हो जाएगा, ये भी ध्यान रखिएगा। तो अभी जो, जो है अभी थोड़ा सा सिनेरियो चेंज हो गया है, सिनेरियो चेंज हो गया है। और मार्केट में मैं आपको बता दूं स्मॉल कैप बहुत महंगे हो चुके हैं, मिड कैप बहुत महंगे हो चुके हैं, तो वो थोड़ा सा महंगा बहुत हो गया है। आप ये समझिए टोपी पहनाई जा रही है मार्केट के अंदर कई स्मॉल कैप मिड कैप के अंदर। HSCL में तो चलो ठीक है, एक अच्छी खासी तेजी हमने देखी, एक फंडामेंटल रनअप है, आगे भी देखा उसका एक reason है, HSCL बिल्कुल अलग ही एक वैरायटी है मार्केट के अंदर।
तो वो समझिए, लेकिन वो लॉन्ग टर्म में आप लगातार जो बाइंग देख रहे हैं उसके अंदर अभी फंड बाइंग निकल कर नहीं आई, तो वो अभी थोड़ा सा अभी देखने दीजिए 10 सितंबर तक क्या म्यूचुअल फंड का निकल कर आता है, वो देखना इंपॉर्टेंट है। तो वो सब देखेंगे। फिलहाल जो है आप यहाँ पर थोड़ा सा अलर्ट होकर चलें, ज़्यादा बेहतर है। बाइंग का जो आप कह रहे हैं, बाइंग का थोड़ा सा सिनेरियो चेंज हो रहा है यहाँ पर, तो वो थोड़ा सा हमें प्रिकॉशन के साथ चलना होगा, थोड़ा सा हमें एक देख दाख कर चलना होगा। और स्टॉप लॉस मस्ट है, स्टॉप लॉस हिट यानी कि आपको नहीं रहना है फिर स्टॉक के अंदर, फिर वो निचले लेवल आएंगे, तो वो तैयारी करनी है। तो सो उम्मीद है आपको ये बात अच्छी लगी होगी। आपका क्या कहना है इसके ऊपर कमेंट सेक्शन के और अब दीजिए मुझे वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।